हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं TECH OF DAY। मैं कुछ, जैसा कि आप लोग जानते ही हैं, मैं कंप्यूटर से रिलेटेड बेसिक नॉलेज की ट्यूटोरियल्स का वीडियो लाता रहता हूं, है ना। तो उसी तरह से फिर से हम लोग आ गए हैं आज एक नया वीडियो लेकर, जिसमें मैं आप लोगों को गूगल के कुछ shortcut shortcut keys के बारे में बताऊंगा। और बहुत सारे ऐसे कुछ काम होते हैं जल्दी जल्दी में जो कि हमें shortcut का उपयोग लेना पड़ जाएगा, ऐसा टाइप का, या फिर आप लोगों की ज़रूरत के हिसाब से, जैसे कि आप लोगों को जल्दी जल्दी काम करना रहता है गूगल वेब पेज में, तो आप लोग थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं या फिर ऐसा कुछ। तो मैं आप लोगों को आज एक पाँच छः कुछ ऐसे इम्पोर्टेंट ट्रिक और टिप्स है जो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, आप लोगों से शेयर करना चाहूँगा। तो सबसे पहले हम लोग कर लेते हैं अपना जो कीबोर्ड है उसको स्क्रीन पे ले आते हैं, ऑन स्क्रीन कीबोर्ड कर लेते हैं। यहाँ से ये, यहाँ से ऐसा क्लिक करके ये यहाँ से ले आते हैं, ताकि आप लोगों को समझ में आती रहे कि क्या-क्या हो रहा है, क्या-क्या नहीं हो रहा है, क्या-क्या मैं क्लिक कर रहा हूँ, क्या-क्या क्लिक नहीं कर रहा हूँ, ये सब, है ना। तो उसके बाद हम लोग ओपन कर लेते हैं Google Chrome, है ना, इसी में ही करना है हम लोगों को ऐसा। तो मान लीजिए कहीं हम हमारे कंप्यूटर में हम लोग कुछ भी काम कर रहे हैं अपने वेब पेज में, बहुत सारे वेब पेजेस खोल रखे हैं ऐसे, जैसे कि मान लीजिए ऐसे मैं बहुत कुछ खोल लेता हूँ, है ना, न्यूज खोल लेता हूँ, ये चीज़ खोल लेता हूँ ऐसा, है ना, बहुत सारे पेजेस खोल लेता हूँ ये, है ना। तो जैसे कि लाइट ऑफ हो गया, है ना, लाइट ऑफ होने पर ये ऐसे करके हट जाता है, ये भी हट जाएगा ऐसे करके, है ना, हट जाता है। तो उसको फिर से जैसे कि हम लोग ये देख सकते हैं ऐसे ओपन किए, है ना, तो हमारा वो सब जो काम कर रहे थे वो सब पेजेस तो वो तो कट गया है, हट गया है, तो उसको हम लोग किस तरह से ला सकते हैं, तो आप लोगों को मैं बताता हूँ। जैसे कि कंट्रोल शिफ्ट दबाएंगे, फिर टी को क्लिक कर देंगे, है ना। कंट्रोल शिफ्ट और टी दबाने से ये देख सकते हो आप लोग पूरा सभी टैब्स यहाँ पर आ गया है, जो जो मैं खोला था अभी, ये देख लीजिए, न्यूज़ का खोला था, ये दो न्यू टैब खोला था, है ना। ऐसा ला सकते हैं, जैसे कि लाइट ऑफ हो गया या फिर और कुछ। अब उसके बाद हम लोग नया ट्रिक के बारे में चलते हैं। उसके बाद जैसे कि न्यू टैब लेना है, जैसे कि मान लीजिए मैं इसको कट कर दिया, ऐसे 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 करके, ठीक है। तो उसके बाद न्यू टैब लेना है, तो न्यू टैब लेने के लिए कंट्रोल दबाएंगे, यहाँ से कंट्रोल फिर टी कर देंगे, ये देख सकते हैं। फिर से कंट्रोल टी, फिर से कंट्रोल टी, है ना। कंट्रोल टी दबाने से न्यू टैब ओपन होता है, कंफ्यूज नहीं होंगे, है ना। मैं डिस्क्रिप्शन पे भी लिख दूंगा, इसको दबाने से ये होता है, इसको दबाने से ये, उसे देखकर आप लोग समझ सकते हैं। फिर उसके बाद जैसे कि बहुत सारे हम लोग टैब खोल लेते हैं, तो जल्दी जल्दी में कहीं बार बार तो आप लोग इस माउस को लेकर जाकर ऐसे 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 कट तो ऐसे कट तो नहीं करते रहेंगे, है ना। जल्दी जल्दी में आप लोगों को कट करना है। तो जैसे कि shortcut की बताता हूँ इसके लिए, तो इसके लिए हम लोगों को कट करना है, बहुत सारे टैब ओपन हो गए हैं उसको, तो उसके लिए control plus W, control plus W, control plus W, ऐसे करके आप लोग नया टैब जो बहुत सारा टैब ओपन हो गया है उसको कट कर सकते हैं या क्लोज कर सकते हैं, है ना। अब जैसे कि हम लोग बहुत टाइम से डाटा चला रहे हैं, नेट चला रहे हैं ना, तो हमारे उसमें कंप्यूटर में, हमारे ब्राउज़र में बहुत सारे डाटास अपलोड हो, हो, हो गया रहता है ना, बहुत सारे डाटा अपलोड हो गया रहता है। तो उसको क्लोज़ करने के लिए या फिर डिलीट करने के लिए, है ना, डिलीट ही करने के लिए हम लोग ये shortcut की का यूज कर सकते हैं, अपना कंट्रोल शिफ्ट और डिलीट, है ना। थोड़ा सा ओपन होगा, कंट्रोल शिफ्ट और डिलीट ऐसा करके ये देख सकते हैं। डाटा को क्लियर कर सकते हैं। जैसे कि हम लोग अपने मोबाइल में कई प्रकार के डाटास एक्स्ट्रास हो जाते हैं, उसको क्लियर करते हैं, उसी तरह से क्लियर कर सकते हैं। तो मैं तो अभी नहीं करूँगा, आप लोग कर सकते हैं क्लियर। जैसे कि मान लीजिए कर ही देता हूँ, ये देखिए ऐसे करके, तो थोड़ा लेट लेता है क्लियर होने में। ये देख सकते हैं तीन सौ अट्ठारह एम बी का ऐसा कुछ है, है ना, ऐसा क्लियर हो जाता है, है ना। अब हम लोगों को जैसे कि कुछ भी फाइल download किए हैं या फिर और कुछ, तो उसको देखना है, तो सिंपली हम लोग यहाँ से ऐसे करके देख सकते हैं, है ना। उसके बाद यहाँ से ऐसे जाकर, तो वैसे नहीं जाकर सिंपली कंट्रोल दबाएंगे, कंट्रोल जे कर देंगे। ये देख सकते हैं डाटा मैंने क्लियर कर दिया, इस वजह से नहीं आ रहा है। ये देखिए आ गया कंट्रोल जे। ये देखिए ये मैं download किया था कुछ वीडियोस, ये सब आ जाता है। ऐसे करके यूज कर सकते हैं, है ना। कंट्रोल जे दबाना है, जैसे कि कंट्रोल फिर जे, फिर download जो भी download किए हो वो सब शो हो जाएगा, है ना। अब उसके बाद मैं आप लोगों को एक बहुत ही बेहतरीन, जैसे कि हम लोग कभी-कभी ऐसे कुछ कभी-कभी इंसान के मन में आ जाता है कि ये वीडियो देखना है, ऐसा कुछ होता है, है ना। तो कुछ ऐसा जो डाटा हो जिससे हम सर्च मार रहे हैं अपने कंप्यूटर में और कोई डाटा या डाटा या फिर जो भी हिस्ट्री है उसको कोई गूगल या फिर और कोई सर्वर ना ना ट्रैक कर सके, ना देख सके, ऐसा टाइप का कुछ रहे, है ना। जैसे वो वाली वीडियोस हम लोग देखते हैं या फिर कोई भी देखता है, तो उसके लिए आप लोगों को अपने कंप्यूटर में कुछ ऐसा बेहतरीन मैं ट्रिक बताता हूँ, जैसे कि तो यहीं से ही कर सकते हैं। जैसे हम लोग दबाते हैं कंट्रोल शिफ्ट, कंट्रोल शिफ्ट और एक सेकेंड ना, मैं स्क्रीन ले आता हूँ अपना कीबोर्ड वाला, ये यहाँ से कंट्रोल शिफ्ट और एन दबा देंगे, है ना।
कंट्रोल शिफ्ट करके एन, कंट्रोल शिफ्ट फिर एन, यहाँ से आ गया। मैं दरअसल इसको सेलेक्ट किया था, ऐसे ये तो नहीं आ रहा था, मैंने इसको सेलेक्ट किया फिर ये आ गया, है ना। ऐसा कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ से आप जो भी सर्च मारो, जैसा भी सर्च मारो, कोई आपका जो डाटा है या फिर कुछ भी, उसको कोई रिकॉर्ड नहीं रहेगा, यहाँ पे कोई भी रिकॉर्ड नहीं रहेगा, डार्क टाइप का आ जाता है ये, है ना। आप लोग जो भी सर्च मारो यहाँ से, है ना, कुछ भी सर्च मारो, कोई नहीं देख पाएगा आप लोगों का जो डाटा है या फिर कुछ भी है, है ना, ऐसा रहता है। वैसे तो ऐसा नहीं करना चाहिए, है ना, लेकिन कभी-कभी ज़रूरत पड़ जाता है तो करना पड़ता है ऐसा टाइप, है ना। अब उसके बाद हम लोगों को जैसे कि कुछ भी हिस्ट्री देखना है या फिर और कुछ, जैसे कि मैं तो डिलीट कर दिया हूँ अपना हिस्ट्री जो भी है, है ना, आप, आप लोग तो देखे ही है। तो जैसे कि मान लीजिए हिस्ट्री लाना है तो कंट्रोल करके एच दबा देंगे, है ना। कंट्रोल एच करने से ये देख सकते हैं हिस्ट्री आ गया, जो भी हिस्ट्री अभी तो नहीं है, है ना, अभी तो कुछ भी हिस्ट्री नहीं है क्योंकि मैं सब क्लियर कर दिया हूँ, आप लोग तो देखे ही है। तो इस तरह से आप लोग अपने कंप्यूटर में बहुत सारे सेटिंग्स करके बहुत सारा जानकारी और अपने ब्राउजिंग का जो काम है वो बहुत ही फास्ट कर सकेंगे। So thanks all of you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन दबाएं, जिससे कि हमारे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन का जो है नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे या आपके कंप्यूटर में सबसे फर्स्ट में पहुंचे। So thanks all of you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।